नमस्कार। हिमाचल विधानसभा के चुनाव नतीजे दोनों पार्टियों, कांग्रेस और बीजेपी, तीसरी पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ, आम आदमी पार्टी वहाँ से चुनाव से पहले ही भाग गई थी। कांग्रेस और बीजेपी दोनों की राजनीति में बदलाव ला सकते हैं। ये चुनाव ऐसा था विधानसभा का जिसमें कांग्रेस पार्टी के जीतने की बड़ी प्रबल संभावना थी, अगर कांग्रेस पार्टी के लोग मेहनत करते। कांग्रेस पार्टी का कोई बड़ा नेता चुनाव प्रचार में नहीं गया। प्रियंका वाड्रा गई आखिर में, वो भी बेमन से। पहले सोलह मीटिंग की बात हुई, फिर बारह की हुई, आखिर में उन्होंने सिर्फ चार चार जो लोकसभा चुनाव क्षेत्र है उनमें चार मीटिंग की और लौट आई। कांग्रेस का वहाँ पर वीरभद्र सिंह के ज़माने से बड़ा जनाधार रहा है और जो परिपाटी है वहाँ का रिवाज है कि हर पाँच साल पर सरकार बदल जाती है, उस लिहाज से भी देखें तो कांग्रेस के लिए चांस था। लेकिन कांग्रेस के लिए चांस था भारतीय जनता पार्टी के कारण ज़्यादा। भारतीय जनता पार्टी में जो मैं परिवर्तन की बात कर रहा हूँ तो कांग्रेस पार्टी पिछले पाँच साल में अपना कोई कोई वैकल्पिक नेतृत्व तो खड़ा नहीं कर पाई। ये उसकी सबसे बड़ी कमजोरी थी। दूसरा, हिमाचल का चुनाव तय करते हैं वहाँ के सरकारी कर्मचारी। सरकारी कर्मचारियों की समस्याओं पर फोकस नहीं कर पाई कांग्रेस। लेकिन आज मैं बात भारतीय जनता पार्टी की कर रहा हूँ। भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से ये चुनाव लड़ी, मुझे उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव की याद आ गई। जब उत्तर प्रदेश विधानसभा के चुनाव में पार्टी के ही एक वर्ग ने पार्टी को हराने की कोशिश की, वही हिमाचल प्रदेश में भी हो रहा था। आप देखिए कि पद पा जाने से कद बढ़ जाता है, ऐसा ज़रूरी नहीं होता। और उसका सबसे बड़ा उदाहरण है जगत प्रकाश नड्डा, जो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। उनका गृह प्रदेश है हिमाचल प्रदेश। वो केंद्रीय मंत्री रहे, पार्टी में राष्ट्रीय महामंत्री रहे, बड़े पदों पर रहे, अब राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। इसके बावजूद उनकी ये हैसियत अपने प्रदेश में नहीं बन पाई है कि वो अकेले दम पर चुनाव जिताने की क्षमता रखते हों। छोटा सा प्रदेश है, इसके बावजूद वो नहीं है, कोई बात नहीं। बहुत से सब सब नेता जो है बहुत जनाधार वाले नहीं होते, मास बेस वाले नहीं होते, इसमें कोई नई बात नहीं है। और कैडर बेस्ड पार्टी है बीजेपी, इसलिए और ज़्यादा कोई ऐसी चिंता की बात नहीं है। लेकिन उनका व्यवहार, जो परमार ने कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इंटरवीन करना पड़ा, दखल देना पड़ा भारतीय जनता पार्टी के एक नेता, एक उम्मीदवार जो निर्दलीय के रूप में खड़े हो गए थे, उनको नाम वापसी के लिए, और प्रधानमंत्री की बात खाली चली गई। ये भी महत्वपूर्ण नहीं है उतना। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि उन्होंने कहा कि नड्डा जी मुझे पाँच साल तक अपमानित करते रहे।
ये पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए कोई अच्छी बात नहीं है। और इस तरह इस तरह की बात, इस तरह की सार्वजनिक रूप से चर्चा जो है, और परमार ने ये भी कहा कि वो निर्दलीय लड़ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी छोड़ दी है, इसके बावजूद वो चाहते हैं कि भाजपा की सरकार हिमाचल प्रदेश में बने। तो इससे आप पार्टी के प्रति कमिटमेंट भी भी समझ लीजिए। लेकिन मजबूर होकर उनको जो है पार्टी के खिलाफ खड़े होना पड़ा। तो ये बात ऊपर तक तो पहुँच ही गई है, लेकिन जो दूसरी बात सार्वजनिक रूप से उस तरह से नहीं आई है, वो है प्रेम कुमार धूमल और अनुराग ठाकुर की भूमिका। पार्टी के लोगों का कहना है, और ये बात प्रधानमंत्री तक बड़े स्पष्ट रूप में पहुँच चुकी है कि इस परिवार ने जयराम ठाकुर के विरोध के चलते पार्टी को हराने की कोशिश की या पार्टी को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की, या कहिए कि पार्टी के लिए उस तरह से नहीं लगे वैसी मेहनत नहीं की जैसी उनसे अपेक्षा थी। जयराम ठाकुर के मुख्यमंत्री बनने के बाद से ही धूमल साहब भी और अनुराग ठाकुर भी दोनों दोनों जो है नाराज़ हैं। आपको याद होगा एक लोकसभा और दो विधानसभा के उपचुनाव हुए थे, उसमें इसी गुटबाजी के कारण पार्टी हार गई थी, बीजेपी हार गई थी। और उसके बावजूद जो है ये गुटबाजी ऊपर से लग रहा था कि शायद ख़त्म हो गई है, लेकिन ख़त्म हुई नहीं थी और उसका नुकसान हो सकता है बीजेपी को उठाना पड़े। क्या इतना नुकसान होगा कि सरकार चली जाए, कहना मुश्किल है। मेरा अनुमान है कि उत्तराखंड से मिलता जुलता जो है वो नतीजा आएगा। बड़ा क्लोज कंटेस्ट लग रहा है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन बीजेपी किसी तरह से सरकार बचाने में कामयाब हो जाएगी ऐसा लग रहा है। लेकिन ये ये निर्भर करता है कि भीतरघात से कितना नुकसान पहुंचा है भारतीय जनता पार्टी को हिमाचल प्रदेश में। तो अगर ऐसा होता है और नहीं भी होता है, पार्टी किसी तरह से आ भी जाती है सत्ता में, तब भी पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को सोचना पड़ेगा कि क्या करना चाहिए। जो लोग पार्टी में रहते हुए पार्टी के महत्वपूर्ण और सरकार के महत्वपूर्ण पदों पर हैं, अगर उनका रवैया इस तरह का है तो ये कार्यकर्ताओं में किस तरह का संदेश भेजता है। और भारतीय जनता पार्टी जो अपने को अनुशासन वाली पार्टी बताती है, भारतीय जनता पार्टी जो कैडर बेस्ड पार्टी है, जो विचारधारा पर आधारित पार्टी है, वो अपने कार्यकर्ताओं को, अपने समर्थक वर्ग को किस तरह का संदेश भेज रही है। तो हिमाचल विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दोनों में बड़े परिवर्तन हो सकते हैं, बड़ा एक्शन हो सकता है। हालांकि कांग्रेस के बारे में मैं बहुत भरोसे के साथ नहीं कह सकता, क्योंकि वहाँ तो बड़ी-बड़ी चीज़ें हो जाती हैं और कुछ नहीं होता। सवाल यह है कि एक्शन कौन लेगा, कौन कौन नेतृत्व कर रहा है। अध्यक्ष ज़रूर चुन लिया गया है नया, लेकिन वो अध्यक्ष कितने प्रभावी होंगे ये अभी कहना मुश्किल है। लेकिन उत्तर प्रदेश के बाद हिमाचल में इस तरह की घटना भारतीय जनता पार्टी के लिए एक खतरे की घंटी जरूर बजा रहा है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।